Welcome back my dear student मैं हूं मदन लाल साहू और आप देख रहे हैं आपका यूट्यूब चैनल प्रिज्म इंस्टीट्यूट। <clears throat> तो जो कक्षा टेंथ है उसका एग्ज़ाम अपने कितनी तारीख को है? चार तारीख को है। तो उसके लिए कुछ अपने महत्वपूर्ण प्रश्न है, जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है, वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। उन प्रश्नों को आप करके जाइए और एग्ज़ाम में आराम से शांति से बैठ के सोचें प्रश्न को, आपको ज़रूर वो याद आ जाएगा। क्योंकि देखिए, पूरे साल भर आपने पढ़ाई की है और साल भर पढ़ा है, इसका मतलब ऐसा तो नहीं भी आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है। आपने हर वो चीज़ पढ़ी है, हर वो चैप्टर पढ़ा है है ना? अनटच कोई चैप्टर नहीं है, सभी चैप्टरों को आपने देखा है। अब आपकी किस्मत है कि आपने जहाँ से पढ़ा है, या ये मान लीजिए कि अभी तीन चार दिन में आपने ऐसे कोई प्रश्न रिवाइज किए हैं जो पहले नहीं कर रखे हैं, उनमें से अगर कोई प्रश्न आ जाए तो बहुत बढ़िया है ना। पेपर आपका आसान आएगा। करना क्या, आपको घबराना नहीं है, थोड़ा बहुत वेजिटेशन नहीं होना चाहिए। आपको जाते ही थोड़ा सा पानी पी लेना है, चाहे प्यास हो चाहे नहीं हो, क्योंकि पानी क्या करता है, दिमाग को शांत रखता है। और पेपर करने का पैटर्न और जो होते हैं, जैसे मतलब गणित सब्जेक्ट के अलावा जो परीक्षाएं हैं उनसे थोड़ा सा मैथ को अटेंड करने का, मतलब पेपर को सोल्व करने का थोड़ा सा पैटर्न अलग होता है। अलग कैसे कि <clears throat> बड़े वाले प्रश्न, बड़े जो प्रश्न है जो पार्ट डी के अंदर आपको दे रखे हैं, उन प्रश्नों को आप पहले करो। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, ऐसा इसलिए कह रहा हूँ, देखिए आप ये समझिए कि मान लीजिए कि पहला जब घंटा लगेगा, पहला एक घंटा आपका कंप्लीट हो जाएगा, उस समय आपके पास प्रश्नों की संख्या क्या रहेगी, कम रहेगी। कम कैसे रहने वाली है, आपको ये लगेगा कि सर हमने तो तीन ही प्रश्न किए, और आप उस चीज़ को नहीं देख रहे हो, आपने जो तीन प्रश्न किए हैं वो जो पेपर का सबसे बड़ा जो पार्ट होता है उसको आपने अचीव कर लिया, उसको क्या है कंप्लीट कर लिया। तो बड़े प्रश्नों को पहला करना चाहिए और उसके बाद छोटे छोटे प्रश्नों की ओर चलना चाहिए, तो इससे क्या आपका पेपर नहीं छूटता है। दूसरा, अगर आप <clears throat> सोचने बैठ जाते हो तो उसमें आपका समय खराब होता है और आपका पेपर निश्चित रूप से क्या है छूट जाएगा। तो पेपर कभी नहीं छूटता है, बस शर्त यह है कि आपको सोचने नहीं बैठना है। जो प्रश्न आपको पहले आ रहा है वो आपको पहले करना है। सबसे पहले क्या काम करना है, जो डी सेक्शन है बड़े वाला उसको अटेंड करना है, फिर सी को करना है, फिर आपको बी को करना है, फिर लास्ट में ए को करना है। अब मान लीजिए आपके पास घड़ी में क्या है, दस मिनट का टाइम रहा है, घड़ी में क्या रहा है, दस मिनट का टाइम रहा है। सेक्शन ए के अंदर आप चल रहे हो, छोटे वाले प्रश्नों में उल्टा चलते चलते ही हो। अब मान लीजिए आपके पास क्या है, दस प्रश्न है और दस मिनट का टाइम है, तो आप निश्चित रूप से उन दस मिनट के अंदर उन ऑब्जेक्टिव दस प्रश्नों को आराम से कर लोगे।
अब मान लीजिए इसी जगह पे अगर आपके पास 10 मिनट है और दो बड़े प्रश्न छूट गए, दो बड़े प्रश्न रह चुके हैं, तो वो दोनों आपसे होंगे नहीं। हड़बड़ाहट में ऐसा होगा कि जो आपने एक प्रश्न चालू किया है जिसको करने के लिए, वो भी आपका क्या है, गलत हो जाएगा। तो बड़े प्रश्नों को पहले करो, फिर सेक्शन सी वाले करो, फिर आप बी वाले करो और लास्ट में क्या ए वाले करो। नंबर देते वक्त मैथ की जो कॉपी चेक करेगा या कोई से सब्जेक्ट की कॉपी चेक करेगा, वो पूरे नंबर आपको देगा। ऐसा नहीं होता है नंबर आपके काट लिए भाई ये पहले क्यों नहीं किया, ऐसा कोई रीजन नहीं है। तो और मुश्किल कुछ भी नहीं है। यदि मनुष्य धारण कर लेता है भाई मेरे को तो ये सारा सिस्टम है जो करना है। और कई बच्चे ऐसे भी हैं जिन्होंने साल भर में क्या है बहुत कम पढ़ा है, साल भर में क्या है बहुत ही कम पढ़ा है, परंतु लास्ट टाइम में, परंतु क्या है लास्ट टाइम में लास्ट के दो महीनों के अंदर उसने मेहनत खूब की है। तो मैं आपको बता देता हूँ 90 क्रॉस नंबर वो भी लेके आते हैं मैथ के अंदर। हाँ हंड्रेड नहीं आते हैं, हंड्रेड उस बच्चे के आते हैं जिसने स्टार्ट से और बड़ा ही सीरियसली क्या है अध्ययन किया हो, उसके सौ नंबर आ सकते हैं भाई, क्योंकि लास्ट दो महीनों के अंदर वो खूब दौड़ा है ना, वही दौड़ अगर वो स्टार्ट से लगाता तो उसके सौ में से सौ नंबर आ जाते हैं। ऐसे बच्चे भी पिछले साल भी था 96 नंबर आए थे उस बच्चे के, चार नंबर कट गए, उसको बहुत ज़्यादा दुख हुआ। पर दुख होने के साथ ही उसको ये भी पता रहना चाहिए कि उसने कब देखा, उसकी आंख कब खुली, जब लास्ट के दो तीन महीने रह गए उस समय उसने मेहनत करनी स्टार्ट की। और उसी मेहनत के बीच में क्या, मान लीजिए जो छोटे प्रश्न है जिसमें उसको गड़बड़ नहीं करनी थी, उन प्रश्नों में क्या मिस्टेक हो गई, उसकी वजह से उसके चार नंबर है वो कट गए। तो ऐसा नहीं करना है, आपको सारे प्रश्न आएंगे। अब मैं आपकी बुक को उठाता हूँ, जो मेन मेन प्रश्न है प्रश्नावली के अकॉर्डिंग वो मैं आपको मार्क कर देता हूँ, लिख देता हूँ। एग्जाम्पल जो भी प्रश्न है उनको आप मिला के आराम से देखना, और परसों का जो एग्ज़ाम है वो आराम से आप देख के आना। और मेरी कोशिश ये रहेगी कि जो मैं यहाँ लिखवा रहा हूँ उसमें से आपका पूरा का पूरा पेपर है वो आ जाए। अब देखिए छोटे प्रश्न है वो आपको खुद को आने चाहिए। कैसे है कि थ्योरी जिस चैप्टर के बारे में आप कर रहे हो उसकी डिटेल, उसकी जानकारी आपको रहनी चाहिए। जिस परिवार में आप जाते हैं तो उस परिवार के जितने भी सदस्य हैं सबकी जानकारी रहनी चाहिए, भाई फैमिली के अंदर कितने लोग हैं, क्या है, तभी तो किसी के साथ बात कर पाते हैं। तो वही सिस्टम यह है कि जो चैप्टर आप करना चाहते हैं तो वो आपके बिल्कुल क्या है क्लियर है होना चाहिए। तो देखिए जो प्रश्नावली एक है उसमें चलते हैं, सबसे पहले चलते हैं प्रश्नावली जो फर्स्ट है पहली प्रश्नावली, उसमें सबसे पहले तो आप ये देखें कि एक तो आपको करना उदाहरण, एक तो उदाहरण कौन सा करना है, तीसरा, एक तो एग्जाम्पल तीसरा है, वो अच्छा एग्जाम्पल है। फिर आप ये देखिए कि जो प्रश्नावली 1.1 है, कौन सी है, प्रश्नावली 1.1 है, इसके अंदर देख लेते हैं कुछ क्वेश्चन। जैसे मान लीजिए फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट का पहला ही करके देख लो, सारे एक जैसे ही तीनों, एक क्वेश्चन आप ये करके देख लीजिए। उसके बाद इसमें जो क्वेश्चन नंबर फोर है वो आपको करना है भाई, ये एक पॉइंट एक में से आपको इतना ही काम करना है। फिर मैं और आगे चलता हूँ। इसी <clears throat> इसी प्रकार जो प्रश्नावली आपकी एक पॉइंट दो है, कौन से वाली प्रश्नावली वन पॉइंट टू, एक पॉइंट दो है, इसमें आप कर लेना। जैसे क्वेश्चन नंबर सेकंड है, सेकंड में एक दो तीन प्रश्न दे रखे हैं, तीनों में से जो आपको बढ़िया लगे वो कर लेना। वैसे मेरे हिसाब से सेकंड आप कर लेना। सेकंड करने के बाद जो प्रश्न नंबर तीन है उसमें भी क्या है, आपके थोड़े पार्ट से दे रखे हैं, तो उसमें भी तीनों का पैटर्न सेम है। आप इसमें भी ये काम करें, प्रश्न नंबर तीन का भी आप क्या कर लें, फर्स्ट प्रश्न को कर लें भाई। अब और आगे चलते हैं, जो प्रश्नावली आपकी आएगी उससे पहले एक पॉइंट तीन से पहले एक आता है उदाहरण, एक उदाहरण बढ़िया है, उसके जैसे ही लगभग उदाहरण नंबर जो नौ है वो आपको करना है। फिर अपने चलते हैं प्रश्नावली, ये वैसे उदाहरण नंबर नौ आप कर लोगे उसके जैसा ही है। प्रश्नावली जो एक पॉइंट तीन है उसमें भी उसके जैसा ही है कि प्रश्नावली जो एक पॉइंट तीन है उसका आप एक प्रश्न और निकाल लीजिए, प्रश्न नंबर जो सेकंड है वो निकाल लो, ठीक है। ये तो हो गए इसमें। और प्रश्नावली जो आपकी एक पॉइंट चार है, कौन सी प्रश्नावली एक पॉइंट चार, वन पॉइंट फोर है, उसमें एक ही प्रश्न है जो पहला, पहले के दो तीन पार्ट निकाल लो। जैसे पहले का एक तो निकाल लो आप तीसरा, थर्ड वाला एक निकाल लीजिए आप, इसमें से कौन सा छठा प्रश्न निकाल लो। छठे के बाद एक जैसे दसवां प्रश्न है वो आप निकाल लो, है ना, इनसे काम चल जाए। छोटे प्रश्न है, बहुत ही कम क्या आपका समय लगेगा। तो ये तो रह गए भाई किसका, प्रश्नावली जो फर्स्ट है उसका मैटर आ गया, इनसे बाहर नहीं जाएगा आपका एक भी प्रश्न, ठीक है। अब आगे चलते हैं, प्रश्नावली जो सेकंड है उसमें देखते हैं। प्रश्नावली जो दो है, दूसरा जो चैप्टर है, दूसरा जो चैप्टर है उसमें क्या क्या आपको करना है वो देख लेते हैं। प्रश्नावली जो आपकी रहेगी 2.2 में देखो 2.1 तो छोटी सी है। प्रश्नावली यहाँ से स्टार्ट करते हैं कि प्रश्नावली जो 2.2 है उसका जो मोस्ट प्रश्न है पहला है, पहले में आप दो प्रश्न करिए भाई, एक प्रश्न पक्का आएगा आपका, तीसरा और इसी का ही आप क्या काम कर लो, चौथा कर लो या छठा कर लेना, एक ही चीज़ है। और एक आपको करना है प्रश्न नंबर जो दो है, दो में पहला दूसरा कर लेना, पहला और दूसरा कर लेना, ताकि आपका जो रूट वाला ना वो सिस्टम भी बैठ जाए, आपको उसका भय नहीं लगे। अब प्रश्नावली 2.3 से पहले एक उदाहरण दे रखा है, क्या दे रखा है? उदाहरण। उदाहरण नंबर कौन सा है? नौ। क्या दे रखा है? उदाहरण नंबर नौ, वो आपको करना है ताकि उसमें आप भाग लगाना सीख जाओगे। और जो प्रश्नावली आपकी 2.3 है उसमें जैसे आप कोई सा प्रश्न उठा लो, सारे एक जैसे ही हैं। पहले में चार तीन पार्ट दे रखे हैं, पहले का आप पहला ही कर लेना ताकि आपको डिवाइड करना भी समझ आ जाए, है ना, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं आए। और एक करना इसका प्रश्न नंबर कौन सा, फोर्थ। तो ये हो गया आपका प्रश्नावली कौन सी, दूसरी। अब चैप्टर नंबर दो के बाद और आगे चलते हैं, जो प्रश्नावली तीन है, दो चार वाले रेखिक समीकरण है वो करते हैं भाई। अब उनमें से देखें कि कौन से प्रश्न ठीक हैं, कौन से आपको करने हैं। तो वैसे मैंने इनके जो वीडियो है वो बना रखे हैं, आप वहाँ से इनका सॉल्यूशन भी देख सकते हैं भाई। यहाँ मैं सिर्फ नंबर लिख रहा हूँ ताकि आप उनको वहाँ से पढ़ पाए भाई। तो प्रश्नावली जो आपकी कौन सी तीन नंबर वाली में देखें कि प्रश्नावली जो तीन है उसमें इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है, उसमें आपको क्या पढ़ना है। इसमें भी प्रश्नावली जो 3.2 है वहाँ से चालू करनी, देखो 3.2 है उसमें क्या करना है आपको, उसमें एक तो देखिए जो प्रश्न नंबर दूसरा है, दूसरे का आप कोई सा पार्ट निकाल लीजिए, आप सेकंड वाला निकाल लो ये लो, ठीक है। इसके बाद जो प्रश्न संख्या तीन है, तीन का आप फर्स्ट वाला निकाल लो ताकि आपको पैटर्न समझ आ जाएगा, आप आराम से कर लोगे। तरीके समझ आने चाहिए, जो कि मैंने वीडियो में अलग-अलग आराम से क्या धीरे-धीरे समझा रखे हैं। और इसमें और आगे चलते हैं, अब और आगे चलते हैं तो आपकी आती है प्रश्नावली कौन सी, 3.3। तो जो प्रश्नावली आपकी 3.3 है उसमें आपको क्या काम करना है, वो प्रत्यक्ष विधि वाली है, उसमें जो पहला प्रश्न है उसका आप फर्स्ट निकालो ताकि आपको पैटर्न है वो तरीका समझ आ जाएगा। फिर एक इंपॉर्टेंट प्रश्न कौन सा है दूसरा, ये भी मैंने वीडियो के अंदर करवा रखा है। और इसके बाद प्रश्न संख्या जो तीन है, तीन का पांचवा प्रश्न करना है। प्रश्न नंबर जो तीन है इसका पांचवा प्रश्न आपको करना है भाई, ठीक है। और आगे चलते हैं, अब और आगे चलते हैं। इसी प्रकार जो प्रश्नावली 3.4 है वो भी ठीक है, विलोपन विधि वाली है तो प्रश्नावली 3.4, इसमें भी जो पहला प्रश्न है उसका आप कोई सा भी एक पार्ट कर लें, इसका आप सेकंड वाला कर लेना।
ताकि इसमें आपको विलोपन विधि है वो बिल्कुल क्या है समझ आ जाएगी। तो विलोपन विधि अगर आपने कर ली तो उसके बाद में पहले का दूसरा हो गया। उसके बाद जो प्रश्न संख्या दो है, क्या है प्रश्न नंबर जो दो है, इसका भी आप पहला ही कर लेना, इसका भी फर्स्ट आप कर लेना। अब और आगे चलते हैं, इसी क्रम में और आगे चलें तो अब आती है वज्र गुणन विधि। उसमें आपको प्रश्नावली जो तीन पॉइंट पाँच है उससे पहले देखो दो एग्जाम्पल दे रखे हैं, अच्छे एग्जाम्पल है, वो भी आपको करने हैं। कौन सा उदाहरण, उदाहरण नंबर एक तो फिफ्टीन पंद्रह, पंद्रह के बाद दे रखा है सोलह, ये दोनों एग्जाम्पल। और फिर जो प्रश्नावली वैसे करने की जरूरत तो नहीं है, बाकी एक दो प्रश्न आपको करने ही पड़ेंगे। प्रश्नावली जो तीन पॉइंट पाँच है उसके अंदर जो पहला प्रश्न है, रैखिक समीकरण आपको दे रखी है, वज्र गुणन विधि के द्वारा मान आपको निकालना, इसका आप कोई सा निकाल लेना, सेकंड वाला निकाल लो ये लो। फिर जो प्रश्न नंबर दो है, दूसरे का भी सेकंड प्रश्न आप निकाल लेना, एक प्रश्न जरूर आएगा यहाँ से, ठीक है। इसी क्रम में और आगे चलते हैं तो प्रश्नावली आपकी रह जाती है कौन सी, तीन पॉइंट छः, जो तीसरे प्रश्न अध्याय की जो लास्ट प्रश्नावली है वो है तीन पॉइंट छः। तीन पॉइंट छः में से भी आपके पैटर्न ये सबसे पहले उसको लीनियर रेखी के अंदर कन्वर्ट करवाना है, वो सीखना है। जैसे पहला, इसका पहला कर लेना और आप इसका कर लेना कौन सा, फोर्थ वाला कर लेना। एक आपका जो प्रश्न नंबर सेकंड है उसका फर्स्ट एक ही कर लेना, पढ़ लेना आराम से, कम चांस है वैसे आने के, फिर भी आप देख लेना। तो ये तो हो गई आपकी कौन सी प्रश्नावली तीसरी। अब आगे चलते हैं प्रश्नावली कौन सी, चार। तो जो प्रश्नावली चार है वो क्या द्विघात समीकरण है, क्या है चैप्टर नंबर जो फोर है वो आपका क्या है, द्विघात समीकरण है। तो द्विघात समीकरण में आपको क्या काम करना है, सबसे पहले एक प्रश्न आएगा ऑब्जेक्टिव, प्रश्नावली कौन सी, चार पॉइंट एक। ऑब्जेक्टिव जो प्रश्न है, जो फर्स्ट प्रश्न है उसमें से आएगा। आपको पहचान करनी है कि इसमें आप पहला और चौथा कर लेना, आपको पहचान करनी है कि इनमें से कौन सी द्विघात समीकरण रहेगी। मतलब कैंसिल वगैरह होने के बाद कहीं एक्स स्क्वायर रहेगा तो वो समीकरण द्विघात रहेगी, और एक्स स्क्वायर खुद अगर कट जाता है, एक्स में यदि कोई मान रहेगा तो वो आपकी लीनियर रहने वाली है। इसी क्रम में प्रश्नावली जो चार पॉइंट दो है उसमें देख लेते हैं भाई कौन कौन से ठीक है अच्छे प्रश्न है। तो इसमें जैसे पहला है, पहले का आप पहला ही कर लेना, एक कर लेना प्रश्न संख्या पाँच, इसमें दो प्रश्न कर लेना काफ़ी है। इसके बाद पूर्ण वर्ग विधि है, परफेक्ट स्क्वायर आपको बनाना होता है, उससे वैल्यू अपने को निकालनी होती है। तो इसमें इससे पहले प्रश्नावली चार पॉइंट तीन से पहले एक उदाहरण दे रखा है, वो उदाहरण आप जरूर देखना भाई। एग्जाम्पल नंबर क्या है, फोर्टीन है, चौदह नंबर एग्जाम्पल है, वो करना। फिर अपने चलते हैं प्रश्नावली कौन सी, चार पॉइंट तीन।
प्रश्नावली कौन सी? चार पॉइंट तीन। तो चार पॉइंट तीन के अंदर <clears throat> आपको एक तो प्रश्न करना है कौन सा, चौथा प्रश्न करना है। इसके बाद एक प्रश्न आपका लेना इसका नवा। वैसे उदाहरण में जो तीसरा प्रश्न है वो उदाहरण आपने कर लिया तो उसमें क्या क्लियर हो जाएगा। अब और आगे चलते हैं, इसमें जो लास्ट एक्सरसाइज है, प्रश्नावली है, कौन सी है? चार पॉइंट चार। तो यहाँ दे रखे हैं प्रश्नावली कौन सी, चार पॉइंट चार। इसमें से जो पहला प्रश्न है, पहले के अंदर तीन है, है ना, और यहाँ से प्रश्न हंड्रेड परसेंट पक्का आएगा, श्योर आएगा, आपको करके ही देखना है। इसमें से आप दो प्रश्न कर लो, पहला और तीसरा कर लो, पहला और तीसरा कर लो। और जो प्रश्न संख्या दो है वो भी काफ़ी अच्छी है, उसका आप पहला ही प्रश्न कर लीजिए, वहाँ से आपको के का मान ये पूछेगा। तो ये हो गया अपने चार प्रश्नावली तक। एक बार बोर्ड क्या है पूरा भर चुका है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि और आगे चले, मैं इनको मिटा देता हूँ। ठीक है, ले लिया है तो अपना और आगे चलते हैं ताकि इसको मिटा के आगे की जो प्रश्नावली है उनके मोस्ट क्वेश्चनों को और लिया जाए। ठीक है, मिटा देता हूँ मैं। तो चार चैप्टर हो गए, अब लेंगे पांचवें। पांचवें प्रश्न में, प्रश्नावली में भी आपको कुछ नहीं करना है। पांचवी प्रश्नावली है आपकी वो समांतर श्रेणी वाली है। तो समांतर श्रेणी में एक तो सूत्र याद होने चाहिए, एन पद निकालने का, एन पदों के योगफल का, उन दो सूत्रों पे ही क्या है सारे प्रश्न डिपेंड करते हैं। भाई कैसा मैटर वो पूछेगा उन्हीं में से पूछेगा। कुछ चीज़ें आपके पास दे रखी होगी, कुछ को गायब करवा रखा होगा। छोटे प्रश्न में तो आएगा कि जैसे दी गई श्रेणी समांतर श्रेणी है या नहीं है, वहाँ आपको आगे वाले पद में से पहले को घटाना है, देखना है क्या उत्तर आ रहा है। फिर तीसरे पद में से दूसरे को घटाना है, देखना है क्या उत्तर आ रहा है। चौथे में से तीसरा पद घटाना, अगर हर जगह अंतर सेम आ जाए तो कह देंगे समांतर श्रेणी है, नहीं तो नहीं है। एक प्रश्न आता ही है भैया। तो इसमें तो मैं आपको क्या करवाऊं, कर लीजिए। इसमें भी जो प्रश्नावली आपकी पांच है उसमें पढ़ते हैं। प्रश्नावली पांचवी है, उसमें जो प्रश्नावली पांच पॉइंट एक है उसमें देख लेते हैं। पांच पॉइंट एक, हालांकि इतनी ज़्यादा है तो नहीं, फिर भी आप देख लेना कि एक तो जो प्रश्न नंबर दो है, दूसरे का पहला कर लेना, एक जो प्रश्न संख्या तीन है तीसरे का आप सेकंड कर लो, ये भी हो जाएगा। ठीक है ना। तो ऐसे आपको इसमें करना है और ज़्यादा करने की आवश्यकता नहीं है। फिर आपके पास एक उदाहरण दे रखा है, इसी क्रम में और आगे आप किताब को खोलोगे तो एक एग्जाम्पल आता है, एग्जाम्पल नंबर चार, एक आपको ये करना है। ठीक है, और मैं देख लेता हूँ कोई और अच्छा प्रश्न आपको मिले।
हम्म अब आगे चलते हैं। जो प्रश्नावली आपकी पाँच पॉइंट दो है, वहाँ से एक छोटा प्रश्न और आता है। जो आपके पास पहला प्रश्न दे रखा है वो आप एक बार आराम से ज़रूर करके देखना, ठीक है, उसको आप करके देखना। हालांकि मैं यहाँ नहीं मेंशन कर रहा हूँ, फिर भी आप करने की कोशिश करना। इसमें जो प्रश्न नंबर सेवन है, सात है, एपी का इकतीस पद ज्ञात कीजिए, ग्यारह पद अड़तीस और सोलह पद किया तिहत्तर आपको दे रखा है। फिर इसमें आप एक प्रश्न नंबर कौन सा है, तेरहवां, तेरह से पहले एक दसवां और कर लेना भाई, इसमें दसवां भी ठीक प्रश्न है, वो भी आप एक बार कर लेना। पहला तो आपको करना है, इसका क्या है, पहला जो प्रश्न है पाँच पॉइंट दो का जो प्रश्न संख्या एक है वो तो आपको निकालनी है, वहाँ से एक प्रश्न पक्का श्योर आपको मिल जाएगा छोटे प्रश्नों में। अब इसी क्रम में और आगे चलते हैं कि जो प्रश्नावली पाँच पॉइंट तीन है उसमें देखते हैं, पाँच पॉइंट तीन में जो प्रश्न संख्या दो है, दो का एक तो आप पहला ही निकाल लेना, पहला अच्छा प्रश्न है। फिर आपका जो प्रश्न नंबर तीन है उसको आप पूरा करना भी, फिर भी मैं आपको छांट के लिखवा देता हूँ कि इसमें आप तो एक तो करना सेकंड वाला, एक आप इसमें करना फोर्थ प्रश्न करना, एक इसमें कौन सा कर लेना आठवां प्रश्न कर लेना, और एक इसमें कर लेना दसवां। सारे छोटे छोटे प्रश्न है, सीधे आपको फॉर्मूले अप्लाई करने, फिर आपके पास क्या वैल्यू आ जाएगी। इसी क्रम में और आपको क्या करना है, एक तो करना है प्रश्न नंबर बारह, एक करना है प्रश्न नंबर चौदह, फोर्टीन। अब इसमें देखिए आलू दौड़ वो है आपकी है लट्ठों वाली संख्या, वो हालांकि इतने बड़े प्रश्न शायद नहीं आने चाहिए, फिर भी आप इसमें प्रश्न संख्या जो उन्नीस है उसको आप देख के जाना भी पेपर में जाओ तो उससे पहले। अब आगे चलते हैं, सबसे कठिन जो प्रश्नावली आप लोग समझते हैं, हालांकि कठिन नहीं है, प्रश्नावली छठी, जिसमें प्रमेय वगैरह आपको दे रखी है वो वाले। तो प्रश्नावली छठी के अंदर भी देखें तो जो 6.1 है वो तो आप पूरी कर लेना। क्या करना है, प्रश्नावली जो 6.1 है वो आप पूरी कर लेना। प्रश्नावली 6.1 ये तो पूरी रहेगी, पूरी मतलब ऑब्जेक्टिव है सारे, ये हर एक स्थान वाले प्रश्न है, ये तो पूछ ही सकता है वो। इसके बाद, इसके बाद एक आपको करनी है प्रमेय। प्रमेय कौन कौन सी करनी है, 6.1, एक तो करनी है ये वाली, मैं और देख लेता हूँ, ये नाम से आती है भाई, आप आराम से इसको पढ़ना अच्छे से। इसके बाद, इसके बाद, इसके बाद, इसके बाद इसके बाद आप जो प्रमेय 6.6 है, एक वो करना है, प्रमेय है ये। 6.6 के बाद एक प्रमेय आपकी 6.8 है, वो भी करनी है, समकोण त्रिभुज वाली, है ना। एक करोगे उल्टा तो उसका आप कर ही लोगे, तो ये तो रह गई प्रमेय। अब चलते हैं जो प्रश्नावली आपकी 6.1 है उसमें देखते हैं आपको कौन कौन से, सॉरी 6.2 के अंदर प्रमेय समझ आ गई, ये अपने को पढ़नी है। और जो प्रश्नावली 6.2 है उसमें क्या काम करना है, उसमें एक तो करना है प्रश्न नंबर तीन, तीन के बाद आपको प्रश्न नंबर चार है वो भी करना है, चार के बाद में प्रश्न नंबर जो नौ है उसको आपको करना है। ये तीन प्रश्न आप यहाँ से देख लेना पूरे चैप्टर में से। अब और आगे चलते हैं इसी क्रम में जो आपकी प्रश्नावली कौन सी है, प्रश्नावली आपकी 6.3 है, उसमें प्रश्नावली जो आपकी 6.3 है उसमें आप एक काम करना, एक तो करना है प्रश्न नंबर चौथा, फोर्थ वाला, फोर्थ के बाद में एक प्रश्न आप यहाँ से देखना कौन सा देखोगे, काफ़ी सारे प्रश्न हैं, सारे बढ़िया प्रश्न है, अच्छे प्रश्न आपको दे रखे हैं। चौथे के बाद एक सातवां देख लेना, सातवें के बाद आप देखना प्रश्न नंबर कौन सा, तेरहवां, है ना। इसमें और भी बहुत सारे प्रश्न है, बाकी सब में सब है कि जैसे एक दो प्रश्न आप कर लोगे सभी का पैटर्न आपको आने लग जाएगा, वैसे प्रश्न को अटेंड करना है। फिर और आगे चलते हैं, जो प्रश्नावली आपकी 6.4 है, काफ़ी बड़ी प्रश्नावली है, 6.4 है। इसमें आप एक काम करना, पहले देख लेते हैं जो प्रश्न नंबर कौन सा इम्पोर्टेंट है, कौन सा ठीक है। एक तो तीसरा और पांचवा प्रश्न नंबर एक तो तीन और एक है पाँच। उसके बाद एनालिसिस यदि किया जाए तो हो सकता है सातवां प्रश्न वो आपको दे दे, तो प्रश्न नंबर जो सात है वो आप एक बार देख लेना। इसके बाद और आगे चलते हैं, जो प्रश्नावली आपकी कौन सी रहेगी, इससे पहले एक उदाहरण है, उदाहरण आप देखो करके देखना भी, उदाहरण अच्छा एग्जाम्पल है। इससे पहले जो उदाहरण है, उदाहरण नंबर कौन सा है, फोर्टीन, चौदह नंबर जो एग्जाम्पल है वो आप करके देखना। फिर आप चलते हैं जो प्रश्नावली छः पॉइंट कौन सी है, प्रश्नावली छः पॉइंट पाँच है, क्या है, छः पॉइंट पाँच। इसमें देखते हैं, इसमें भी देखो खूब सारे प्रश्न हैं, कई छोटे प्रश्न भी हो सकता है आ जाएं। बाकी जैसे तीसरा जो प्रश्न है, सॉरी चौथा जो प्रश्न है वो भी ठीक है। फोर्थ के बाद में आप ये देख सकते हैं कि जो प्रश्न नंबर कौन सा है, सातवां है, वो भी ठीक है।
इसमें ये ठीक है। इसके आगे प्रश्न नंबर जो सोलह है, ये भी ठीक है। प्रश्न नंबर जो सोलह है वो ठीक है। हो सकता है कई बार बड़ा प्रश्न आपसे पूछ लें तो चौदह या पंद्रह में से वो पूछेगा, तो चांस बनते हैं वैसे पंद्रहवें प्रश्न के। तो पंद्रह और सोलह है, उन दोनों को ही आप देख लेना। तो ये तो रह गई उसकी बात। अब और आगे चलते हैं। कौन सी प्रश्नावली? सात। अच्छी प्रश्नावली है, एक एक दो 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 नंबर के प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं। तो प्रश्नावली जो सात है, निर्देशांक ज्यामिति है, ये भी अच्छी प्रश्नावली है। इसमें कुछ एग्जाम्पल आपको करने हैं, जैसे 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 इसमें आपको एक तो सबसे पहला काम क्या करना, उदाहरण करने हैं दो। कौन सा उदाहरण? एक तो चौथा और एक पांचवा, दो एग्जाम्पल आपको करने हैं। फिर जो आपकी जो प्रश्नावली सात पॉइंट एक है, सात पॉइंट एक है, उसमें एक तो प्रश्न नंबर जो सात है वो करना है, आठवां इसके तरह ही है, एक आपको नवा प्रश्न देख लेना है, वहां से आपको एक वैल्यू, एक प्रश्न वहां से आपको मिल जाएगा। ये करने के बाद अब प्रश्नावली जो सात पॉइंट दो है, सात पॉइंट दो है, इससे पहले एक एग्जाम्पल दे रखा, अच्छा उदाहरण है वो आप करना भाई। उदाहरण नंबर कौन सा है? नौ। क्या दे रखा है? नौ नंबर वाला। फिर आती है प्रश्नावली कौन सी? सात पॉइंट दो। सात पॉइंट दो, सात पॉइंट दो में एक तो है आपका सातवां प्रश्न, एक आठवां प्रश्न, इनको आप देखना। इसके और आगे चला जाए तो जो प्रश्नावली आती है आपकी कौन सी? सात पॉइंट तीन। सात पॉइंट तीन में जैसे प्रश्न संख्या दो है, दूसरे का आप पहला ही पढ़ लो, है ना, पहला दूसरा सेम है, वो आप कर सकते हैं। और इसके साथ ही एक तीसरा प्रश्न आपको और देख लेना है। तो ये तो हो गया सातवां चैप्टर। अब आता है प्रश्नावली आठवीं, जो कि मैंने भली भांति आपको करवा रखी है। प्रश्नावली आठवीं है, इसको आराम से आप पढ़ना। इनके जो सॉल्यूशन है, जो पुराने वीडियो है, प्लेलिस्ट मैंने डाल रखे हैं, वहाँ से आप देख सकते हैं। प्रश्नावली जो आठ पॉइंट एक है वो देखें भाई।
प्रश्नावली 8.1 से पहले आप एक उदाहरण दे रखा है, उदाहरण नंबर वो आप करके देखना कौन सा है, पांचवा है, वो करना। फिर 8.1 में आपको करना क्या है, तो प्रश्न संख्या दो, दो के बाद प्रश्न संख्या चार, चार के बाद प्रश्न नंबर कौन सा, आप इसमें नवा पढ़ लेना ये। और जो प्रश्नावली 8.2 है उसमें देखें, उससे पहले कोई एग्जाम्पल भी मैं देख लेता हूँ साथ में, कोई एग्जाम्पल अच्छे तो एक एग्जाम्पल अच्छा है भाई। इसमें ये प्रश्नावली करने से पहले आप एक उदाहरण करना, ये उदाहरण नंबर है आपका कौन सा है, आठवां है, सातवां आठवां दोनों कर लेना, दोनों ही अच्छे एग्जाम्पल है। अब आगे चलते हैं, जो प्रश्नावली आपकी कौन सी है 8.2 है, उसमें से प्रश्नावली 8.2 में से जो पहला प्रश्न है, प्रश्न नंबर जो फर्स्ट है, उसका आप एक तो कर लेना पहला ही छोटा आसान प्रश्न है। उसके बाद इसका करना है पांचवा। दूसरा प्रश्न है वो आप पूरा कर लेना, क्योंकि यहाँ से ऑब्जेक्टिव प्रश्न वो पूछने वाला भी, तो दूसरा आप कंप्लीट कर लेना। प्रश्न नंबर जो दो है वो कर लेना पूरा, और प्रश्न नंबर जो तीन है वो आपको करना है। इसके बाद जो प्रश्नावली आपकी 8.3 है वो 8.3 है, उसमें एक तो जो पहला प्रश्न है उसके दो पार्ट कर लेना, एक तो फर्स्ट कर लेना और एक आप कर लेना इसका थर्ड, तीसरा, कितना है तीसरा। और उसके बाद प्रश्न नंबर जो पाँच है वो आपको करना है, और प्रश्न नंबर जो छः है वो भी आपको करना है, छः भी अच्छा प्रश्न दे रखा है। इसी के साथ जो प्रश्नावली 8.4 है उसको मैंने उसको मैंने आराम से अभी क्या दोबारा भी करवा रखा है, तो उस प्रश्नावली को आप दोबारा से देखना, उसका सॉल्यूशन मैंने आराम से इजीली एकदम धीरे धीरे आराम से फिर से मैंने करवाए हैं। अभी लेटेस्ट शायद आज ही वीडियो डाल दी है उसकी, आप देख लेना। 8.4 है, उसमें से एक तो देखना आपको कौन सा प्रश्न नंबर तीन, चौथा ऑब्जेक्टिव है, छोटे प्रश्न है वो आपको देखने हैं। और जो प्रश्न नंबर पाँच है उसमें एक बार तो आप सारे देखना भाई, फिर भी मैं आपको टिक लगा ही देता हूँ। एक तो इसमें तीसरा, तीसरे के बाद एक चौथा प्रश्न, पांचवें में दस प्रश्न है भाई, चौथे के बाद छठा भी अच्छा प्रश्न है, छठे के साथ में ये आठवां प्रश्न है, पांचवा छठा सातवां आठवां, आठवां प्रश्न ये भी अच्छा प्रश्न है। तो ये हो गया अपने प्रश्नावली आठ तक पहुंच गए हैं और इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि मैं इसको मिटा के आगे के जो प्रश्नावली है उनके महत्वपूर्ण प्रश्नों को और ले लिया जाए। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, मिटाता हूँ मैं इसको ताकि आगे के जो प्रश्नावली है उनको और लिया जाए। अभी टाइम है, आप आराम से इन प्रश्नों को दो दिनों के अंदर कर सकते हो। आप नौवें चैप्टर से चलते हैं। आठवें का ही एक विशिष्ट रूप है, उसी प्रश्नावली के सूत्र उसमें लगते हैं नवे प्रश्नावली के अंदर। तो नवी प्रश्नावली भी क्या आसान है, ज़्यादा कठिन नहीं है, वहाँ से भी क्या प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। तो देख लेते हैं जो प्रश्नावली नौ है, कौन सी प्रश्नावली नौ नंबर। तो नौ में से देखते हैं कौन कौन से प्रश्न आपको करने हैं। कुछ एग्जाम्पल है भाई, वो आप एक बार करके देखना। जैसे एग्जाम्पल नंबर चार और पाँच। सबसे पहला काम क्या है, उदाहरण आपको देखना कौन सा, एक तो चौथा एक पांचवा। पांचवें एग्जाम्पल के साथ ही आप यहाँ इसका सातवां एग्जाम्पल भी आप पढ़ लेना, हालांकि इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। प्रश्नावली आपकी इसमें एक ही है, प्रश्नावली कौन सी है, एक ही है नौ पॉइंट एक। तो नौ पॉइंट एक में आपको क्या क्या चीज़ें देखनी है, एक तो आपको देख लेना है कौन सा प्रश्न नंबर चौदह, पंद्रह, सोलह, और पहले वाले प्रश्नों में भी आप इनको देखना कौन से, एक तो सातवां प्रश्न भी देखना है आपको, एक इसके साथ में नौवें प्रश्न को भी एक बार पढ़ लेना भी। इन प्रश्नों में से शायद तक आ जाए, आ जाएगा, आ जाना चाहिए। अब आगे चलते हैं, जो प्रश्नावली दस है, प्रश्नावली कौन सी दस है, उसको देखें कि दसवें चैप्टर में क्या मैटर दे रखा है और कहाँ तक आना चाहिए। तो देखिए जो दस पॉइंट एक है वो छोटी प्रश्नावली, उसको आप पूरा करना भी। प्रश्नावली जो दस पॉइंट एक है वो तो आप क्या कर लो, पूरी कर लो, वो तो कंप्लीट आपको करनी है। उसके साथ में प्रमेय है आपकी, एक तो करना है प्रमेय कौन सी, दस पॉइंट दो अच्छी प्रमेय है। उसके बाद एग्जाम्पल है, उदाहरण कौन सा है, एक तो दूसरा और एक तीसरा, ये एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है। फिर आगे चलते हैं कि प्रश्नावली कौन सी दस पॉइंट दो है, उसमें क्या करना है, देखिए दस पॉइंट दो है, उसके अंदर एक तो आप करना कौन सा, प्रश्न नंबर आठ, प्रश्न नंबर दस और प्रश्न नंबर बारह, बारह है कि ग्यारह ही, बारह, प्रश्न नंबर बारह इनको करना है। ये हो गया अपना दसवां चैप्टर। ये भी दो चैप्टर क्या है, छोटे छोटे, ज़्यादा बड़े नहीं है। अब आगे चलते हैं, जो प्रश्नावली ग्यारह है, इलेवन है, उसमें से क्या काम किया जाए। सबसे पहला काम आपको क्या करना है, <clears throat> एक तो करना है एग्जाम्पल। सबसे पहला काम आपको क्या करना है, उदाहरण करना है, कौन सा, दूसरा एग्जाम्पल करना है। फिर इसी क्रम में और आगे चलें तो प्रश्नावली जो ग्यारह पॉइंट एक है आपकी, कौन सी ग्यारह पॉइंट एक है, वहाँ से आप कर सकते हैं चौथा, उसके बाद छठा प्रश्न आप आराम से कर सकते हैं। इनसे काम चल जाएगा, आपका काम हो जाएगा भाई। अब और आगे चलते हैं कि जो प्रश्नावली ग्यारह पॉइंट दो है उसमें से क्या किया जाए। ग्यारह पॉइंट दो में से आप एक काम करना, एक तो तीसरा, एक चौथा, पांचवा और छठा, ये लगातार जो प्रश्न दे रखे हैं वो आपको करने। अब आगे चलते हैं कि प्रश्नावली जो ट्वेल्व नंबर है बारह, उसमें क्या काम करवाया जाए। तो बारह के अंदर सबसे पहले चलते हैं कि प्रश्नावली बारह पॉइंट एक है, उसमें क्या करना है, उसमें एक तो करना है पहला प्रश्न, एक आपको क्या है दूसरा देख लेना, दोनों प्रश्न ही छोटे हैं भाई, कोई ज़्यादा बड़ा प्रश्न नहीं है। साथ में एक प्रश्न नंबर चार आपको और देख लेना है। इसी क्रम में और आगे चलें तो और आगे और आगे चलें तो प्रश्नावली जो आपकी आती है कौन सी, बारह पॉइंट दो है, उसमें क्या काम करना है, एक तो चौथा प्रश्न करना है, एक आपको छठा प्रश्न करना है, एक आपको करना है कौन सा, तेरहवां प्रश्न आपको करना है। इसके बाद कुछ आकृतियां, कुछ प्रश्न आपको दे रखे हैं, कुछ उदाहरण आपको दे रखे हैं, उनमें से आप एक बार एक डिजाइन वाला प्रश्न और देख लेना। हालांकि कम चांस रहते हैं, फिर भी तीस ये उदाहरण नंबर जो पाँच और छः है ना, इनको एक बार पढ़ जाना भी पेपर में जाने से पहले। फिर आगे चलते हैं कि जो प्रश्नावली आपकी बारह पॉइंट तीन है उसमें देखते हैं, उसमें एक तो पहला प्रश्न आप ज़रूर करें, पहले के बाद जो चौथा प्रश्न दे रखा है वो भी करना है, उसके बाद पांचवा प्रश्न, उसके बाद प्रश्न नंबर कौन सा, नवा और दसवां प्रश्न है, उसको भी आप देख लेना। <clears throat> एक और रह गया इसमें बारहवां प्रश्न, प्रश्न संख्या बारह, ये आप देख लेना। बाकी ज़्यादा कठिन है प्रश्न नहीं आते हैं। जो आपके एक चौदह है और भी देखना चाहो तो फोर्टीन वाला तो आप कर लोगे, देखने की जरूरत नहीं है, वैसे आप खुद ही कर लोगे। अब और आगे चलते हैं, जो प्रश्नावली आपकी थर्टीन है तेरह, उसमें क्या काम करना है। प्रश्नावली जो तेरह है उसमें आपको क्या करना है, सबसे पहला काम आपको क्या करना है, एक आधा एग्जाम्पल आपको देखना है भाई।
ठीक है, एग्जाम्पल रहने दीजिए, काफ़ी बड़ी भाषा है, एग्जाम्पल रहने दो। प्रश्नावली देख लें आप सीधी। प्रश्नावली जो तेरह पॉइंट एक है उसमें एक तो चौथा प्रश्न, एक इसमें सातवां प्रश्न और एक इसमें क्या है नवा प्रश्न आप देख लें। और एक आप इसका पहला प्रश्न भी देखना भी मेरे हिसाब से तो बढ़िया प्रश्न है। पहला, चौथा, सातवां और नवा, ये प्रश्न आपको देखने हैं। इसी क्रम में और आगे चलें तो जो प्रश्नावली आपकी कौन सी है, तेरह पॉइंट दो है। कौन सी है प्रश्नावली? तेरह पॉइंट दो है। इसमें आपको क्या करना है, एक तो करना है तीसरा प्रश्न, एक पांचवा और एक करना है सातवां प्रश्न। फिर आपके देखिए कुछ उदाहरण है भाई, आपको वो करने हैं। उदाहरण नंबर कौन सा, एक तो जैसे दसवां, ग्यारहवां, ये दो एग्जाम्पल। और प्रश्नावली आपकी कौन सी है, तेरह पॉइंट जो तीन है उसमें से क्या काम करना है, उसमें से आपको प्रश्न संख्या एक तो करनी है दो, एक करना आपको पाँच, एक करना आपको आठ। ठीक है, अब एक बार जो तेरह पॉइंट चार है वो प्रश्नावली एक बार रह गई, आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि मैं इसको क्या है मिटा दूं और आगे प्रश्नों को करें भी, <clears throat> ताकि अब की बार में क्या है लगभग मैटर सारा आ जाए। तो एक बार आप लिख लीजिए, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अभी भी आपके पास खूब टाइम है, आप आराम से प्रश्नों को करें। कुछ प्रश्न तो आपको आ ही रहे हैं, करने की जरूरत नहीं, सिर्फ देख जाना। जो प्रश्न आपको डाउटफुल लगते हैं उन्हीं प्रश्नों को दोबारा से मिलाना है। आप एक दिन के समय में इन प्रश्नों को आराम से निकाल लोगे, कोई ज़्यादा प्रश्न नहीं है। <clears throat> तो एक बार मैं इसको साफ कर देता हूँ बोर्ड को। अपने आ चुके हैं प्रश्नावली तेरह पॉइंट तीन तक, कहाँ तक लिख दिए हैं, तेरह पॉइंट तीन तक है जो मोस्ट प्रश्न हुए हैं वो लिख दिए हैं। अब आगे चलते हैं, तेरह पॉइंट तीन के आगे क्या चीज़ है जो एग्जाम्पल वगैरह वो भी देखें और जो प्रश्न है उनको भी देख लेते हैं भाई क्या करने लायक है। तो तेरह पॉइंट तीन में प्रश्न मैंने आपको लिखवा दिए। इसके बाद इसके बाद एक तो आप एग्जाम्पल कर लेना, एक तो आपको क्या करना है उदाहरण करना है, कौन सा फोर्टीन चौदह नंबर, और फिर करनी है आपको क्या प्रश्नावली। प्रश्नावली कौन सी, तेरह पॉइंट जो चार है उसमें से आप एक तो करना पहला प्रश्न, एक करना चौथा और एक कर लेना पांचवा, बस ये इसमें इतना बहुत है। सांख्यिकी एकदम सिंपल सी प्रश्नावली अभी। अब चलते हैं प्रश्नावली कौन सी, चौदह। चौदहवीं प्रश्नावली के अंदर मैं आपको कुछ नहीं करवाऊंगा, मैं आपको कुछ भी नहीं दूंगा करने के लिए। आपको करना क्या है, चलो मैं फिर भी आपके कुछ प्रश्न लिखवा लगा देता हूँ। आपको करना क्या है, मैंने मेथड आपको समझाए हैं, उसी रूप में आपको करने भी वीडियो के अंदर पड़े हैं, आप आराम से कर सकते हैं। तो जो प्रश्नावली चौदह पॉइंट है कौन सी है, एक है प्रश्नावली चौदह पॉइंट एक है, उसमें प्रश्न संख्या एक तो आप तीन देख लेना, तीन के बाद आज सातवां प्रश्न देखना, सातवें के बाद आठवां देख लेना, और आगे चलते हैं इसी क्रम के अंदर प्रश्नावली जो चौदह पॉइंट दो है उसमें और देख लें कि प्रश्नावली चौदह पॉइंट दो है, उसका एक तो आप तीसरा प्रश्न, एक पांचवा। इसी क्रम में और आगे चलें तो आप कुछ एग्जाम्पल अच्छे हैं भाई, आप वो भी देखना। अब आप देखना कौन सा उदाहरण, कौन कौन सा देखना है, सात नंबर, एक आठ नंबर, कौन सा है सात और आठ। अब इसी क्रम में और आगे चले तो प्रश्नावली आ जाती है, कौन सी आपकी प्रश्नावली आ जाएगी चौदह पॉइंट तीन। इसके अंदर आपको एक तो तीसरा और एक आपको चौथा प्रश्न करना है। ये करने के बाद, ये करने के बाद एक उदाहरण है, उदाहरण आपके जैसा नवा है वो एक बार आप पढ़ना कैसे कर सकते हैं। और जो प्रश्नावली कौन सी है चौदह पॉइंट चार है, उसमें आपको क्या काम करना है, उसमें आपको कर लेना है प्रश्न नंबर एक तो कौन सा, दूसरा और एक तीसरा। ये हो गए भाई इसके। अब आगे रह गया पंद्रहवां चैप्टर, तो पंद्रहवें का मैं वही लिख देता हूँ। पंद्रहवीं जो एक्सरसाइज है उसके अंदर क्या है, आपके पास एक ही अध्याय है पूरा, क्या है पंद्रह नंबर जो चैप्टर है पंद्रह पॉइंट एक है वही है। तो पंद्रह पॉइंट एक में जो छोटे जो रिक्त स्थान वाले वो तो आपको सारे करनी है। प्रश्नावली पंद्रह पॉइंट एक ये खुद ही है। इसमें क्या करना है, प्रश्न नंबर एक पूरा ही करना है, पूरा पढ़ना आपको, ठीक है। उसके बाद आपको एक पक्का प्रश्न आएगा पांचवा, इसके जैसा आ जाएगा, हो सकता है संख्या चेंज कर दे वो। एक प्रश्न आता है जैसे आपके पास नवा, नवे के बाद एक प्रश्न आपका आ जाता है जैसे तेरहवां है, तेरह में से वो पूछ ले। ताश की गड्डी वाला है जैसे पंद्रहवां प्रश्न है वो पूछ ले। पंद्रह के बाद जैसे सोलहवां प्रश्न है वो आप करना। सोलह के बाद डिस्क वाला है जैसे आप अठारह और उन्नीसवां जो प्रश्न है वो पढ़ लेना। छोटे छोटे प्रश्न है, इसमें कोई ज़्यादा आपका समय नहीं लगेगा। प्रश्न नंबर जो चौबीस है वो आप कर लेना।
तो ये प्रश्न आपको करने भी एग्जाम की दृष्टि से क्या है, महत्वपूर्ण है। कुछ एग्जाम्पल वगैरह वो भी आप देख लेना, हालांकि ज़्यादा कठिन नहीं है। पासे वाला मैंने आपका ये लगा ही दिया है ना, पासे को दो बार फेंका जाता है। अब आप ये देखिए कि क्या काम करना है कि ये जो चौदहवां चैप्टर है ना, इसमें तीन ही चीज़ें हैं। एक तो क्या है माध्य, एक है आपका माध्यक और एक क्या है बहुलक। तीन प्रश्न ही है, तीनों में से आएगा। माध्य निकालने के लिए मैंने आपको कहा है कुछ भी नहीं कहा जाए तो पग विचलन विधि आपको काम में लेनी। इसके लिए क्या होगा, वर्ग आपको मिलेगा, साथ में क्या मिलेगा, बारंबारता आपको मिलेगी। पहला काम आपको इसी विधि लगाओ। सबसे पहला काम क्या होता है, एक्स आई निकालना। क्या होता है, एक्स आई निकालना। एक्स आई जैसे निकल गया उसके तुरंत बाद आप क्या निकाल लो, यू आई निकाल लो। वो क्या होता है, एक्स आई माइनस ए बटा एच होता है। और इसके अंदर करना कुछ भी नहीं, ए क्या होगा, एक्स आई में सेंटर वाला पद। अगर बीच में दो पद रह जाते हैं तो ऊपर वाले को या नीचे वाले को किसी को भी आप ए ले सकते हो, ए क्या आपका कल्पित माध्य है। और आपको कुछ नहीं करना है, यू आई कोई कैलकुलेशन नहीं करवानी, सीधा आपको सामने यहाँ रखना है जीरो। अब ऊपर जितने मान दे रखे ना उसके सामने लिखेंगे एक दो तीन, ऊपर वाले सारे माइनस के, नीचे एक दो तीन सारे क्या होंगे, प्लस के होंगे। और बस सूत्र आपको याद रखना है कि एक्स बार बराबर क्या होता है कि ए प्लस समेशन किसका, एफ आई गुणा यू आई बटा, बटे के अंदर क्या आएगा, समेशन ऑफ क्या जाएगा, एफ आई और इंटू क्या जाएगा, एच। तो एक कॉलम आपका और तैयार होगा कि एफ आई की गुणा यू आई से और करवानी, इसका योगफल बटा इसका योगफल गुणा एच। एच क्या होगा, वर्गांतर, वर्ग के बीच का क्या होगा, गैप होगा। और माध्यक और बहुलक का सूत्र आपको सीधा याद रहना चाहिए। सूत्र याद है तो आप आराम से क्या है कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, तो इन्हीं मोस्ट प्रश्नों के साथ इस वीडियो को पूरा करते हैं भी। तो आप आराम से पेपर अटेंड कीजिए। आप सभी को एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक। तो आप आराम से क्या पेपर को अटेंड करके आना और कोई सा भी प्रश्न छोड़ के नहीं आना है। पेपर करते वक्त अगर आपने आधे प्रश्न को सही किया तो उस आधे प्रश्न के आपको नंबर मिलेंगे। ऐसा नहीं अभी आपको आधा ही प्रश्न आ रहा है, पूरा हुआ नहीं। अगर आपने सूत्र भी लिखा है तो उसके भी नंबर होते हैं। तो नंबरिंग क्या है, पार्ट वाइज डिवाइड होती है, सारा प्रश्न एक साथ नहीं कटेगा। तो सभी प्रश्नों करके आना है, छोड़ के एक को भी नहीं आना है। नेगेटिव मार्किंग थोड़ी चल रही है, आपको करना ज़रूरी है। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।